Good morning student, welcome back to our channel Learning Hub India का स्कूल। यह हमारा EVS का chapter number nine, chapter number nine food for health, यानी कि चैप्टर नाइन है। आज हम करेंगे इसकी summary discuss. Food for health यानी कि हमारे भोजन के लिए किस तरह से जो खाना है वो नेसेसरी है, खाना किस तरह से ज़रूरी है या भोजन के लिए, स्वास्थ्य के लिए हमारा भोजन किस लिए ज़रूरी है, हमें स्वस्थ रखने के लिए। सबसे पहले अगर बेटा हम अच्छे से खाना खाएंगे, प्रॉपर न्यूट्रिशेंट बैलेंस डाइट, जिसमें क्या क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड, जिसमें कार्बोहाइड्रेट्स होता है, प्रोटीन्स होता है, फैट्स होते हैं, विटामिन्स होता है, मिनरल्स होता है, ये सभी चीज़ें, अगर इन सभी चीज़ों से भरपूर हम खाना खाएंगे तो वो हमारी क्या कहलाएगी, एक बैलेंस डाइट कहलाएगी। ठीक है, अब इस चैप्टर में बताया गया फूड फॉर हेल्थ, किस तरह से हमें स्वस्थ रखने के लिए भोजन है वो ज़रूरी है। अब सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि जब इंसानों को पूर्ण मात्रा में खाना नहीं मिलता तब क्या होता है। When people do not enough food to eat, जब इंसानों को पूर्ण रूप से भोजन यानी कि निश्चित मात्रा में खाना नहीं मिलता तो क्या होता है। It leads to weakness in the body, उनकी शरीर में क्या हो जाएगी, वीकनेस आ जाएगी। नेक्स्ट सेकंड पॉइंट है shortage of nutrients in the food makes the body prone to diseases. जो न्यूट्रिएंट्स की यानी कि कार्बोहाइड्रेट्स, फैट, विटामिन्स, इनकी कमी हो जाती है, इनके कारण हमारी बॉडी किस चीज़ को जकड़ लेती है, बीमारियों से जकड़ी जाती है। नेक्स्ट बोलता है diseases is a condition that does not allow the body to work properly and effectively. Diseases एक ऐसी स्थिति है, एक ऐसी कंडीशन हो जाती है हमारे शरीर की जो ना तो हमें पूर्ण रूप से सुचारू रूप से काम करने के लिए सक्षम बना पाती है और ना ही हम एक्टिव रूप से चीज़ों में भाग ले पाते हैं। हम बहुत ज़्यादा डल डल फील करते हैं, तो डू नॉट प्रॉपर वर्क, हम सही तरीके से काम भी नहीं कर पाते। Thus, in order to stay healthy, we must eat wholesome food and drink clean water. इसीलिए हमें बताया जाता है कि अगर हमें स्वस्थ रहना है, स्वस्थ स्वस्थ रहना है तो हमें क्या करना चाहिए, अच्छा सब कुछ सारी चीज़ों से भरा हुआ न्यूट्रिएंट्स बैलेंस डाइट वाला फूड खाना चाहिए, जिसमें प्रोटीन्स भी हो, फैट भी हो, विटामिन्स भी हो, मिनरल्स भी हो, कार्बोहाइड्रेट्स भी हो, इन चीज़ों से भरपूर खाना खाना चाहिए। और इसके साथ साथ साफ और स्वच्छ पानी हमें लेना चाहिए। ये चीज़ें अगर हम लेंगे तो हमारा शरीर क्या रहेगा, हेल्थी रहेगा।
नेक्स्ट है, सेकंड पॉइंट है, there are many reason for which the people in this world are not able to eat the right kind of food. अब वो कौन-कौन से रीजन है जब क्या इंसान पूर्ण मात्रा में क्या नहीं कर सकता, खाना नहीं खा सकता, वो कौन-कौन से कारण उनके सामने आ जाते हैं जब वो सारे न्यूट्रिएंट से भरा भरपूर खाना क्यों नहीं खा पाता। फर्स्ट रीजन है बेटा पुअर्टी। पुअर्टी मतलब गरीबी। अगर इंसान गरीब है तो वो सिर्फ एनफ फूड यानी कि पूर्ण रूप से न्यूट्रिएंट से भरा हुआ फूड नहीं खा पाएगा, वो वही चीज़ें खा पाएगा जो उसके निश्चित जो इनकम है उसमें आ सकती है, उतनी ही चीज़ें वो क्या कर सकता है, अफोर्ड कर सकता है, खरीद सकता है, परचेज कर सकता है। Poverty is the main cause behind it. इसके पीछे जो सबसे बड़ा कारण है बेटा वो क्या है, गरीबी। Poor people are not able to eat enough to meet their nutritional requirement. जो गरीब इंसान है वो इतने सक्षम नहीं होते कि हर बैलेंस डाइट, हर न्यूट्रिएंट से भरा हुआ भोजन वो परचेज करे, वो खरीदे और उसको खाए, वो इतने सक्षम नहीं होते। नेक्स्ट सेकंड बोलता है religious forbid them do so, यानी कुछ कुछ हमारे धर्म भी कैसे होते हैं जो, जैसे कि काफ़ी धर्म होते हैं जो हमें मांसाहारी, जो हिंदू धर्म में सबसे ज़्यादा प्रचलित है कि हिंदू धर्म में जो ब्राह्मण ग्रुप है या जो क्षत्रिय ग्रुप है, ये चीज़ें कुछ ग्रुप्स ऐसे होते हैं जो क्या शुद्ध शाकाहारी भोजन खाते हैं, वो कभी भी मांसाहारी चीज़ों को हाथ नहीं लगाते। लेकिन मांसाहारी चीज़ों, नॉन वेजिटेरियन फूड्स में भी बहुत सारे प्रोटीन, मिनरल्स, इफेक्ट, यानी कि इससे अच्छा हमको एक्टिव रखने की बहुत सारी चीज़ें उनमें मिल जाती हैं। तो सेकंड पॉइंट है certain groups of people do not eat certain kind of food. जो अधिकतर लोगों का समूह है वो कुछ कुछ भोजन की प्रकार को अवॉइड करता है। किस कारण से? बिकॉज देयर कम्युनिटीज, जो उनका समाज है या उनका जो धर्म है, forbid them to do so, उनको मना करता है ये चीज़ें खाने के लिए। जैसे कि हिंदू धर्म में मांस मच्छी ये चीज़ें खाने पर पूर्ण रूप से पाबंदी लगाई गई है, या ब्राह्मण भी इस चीज़ को, हिंदू इतने फॉलो नहीं कर सकते, लेकिन जो ब्राह्मण हैं, ब्राह्मण ग्रुप, वो इस चीज़ को बहुत ज़्यादा फॉलो करते हैं, वो अंडों तक को हाथ तक नहीं लगाते। नेक्स्ट आता है।
Excess excessive cooking destroy nutrients, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा हम भोजन को जब क्या कर लेते हैं, कुक कर लेते हैं, पका लेते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, तो उसमें जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जो उसमें पौष्टिक तत्व होते हैं, वो क्या होते हैं, नष्ट हो जाते हैं, वो खराब हो जाते हैं या ख़त्म हो जाते हैं। Excessive cooking destroy the nutrition present in the food. जो भोजन में न्यूट्रिशन पौष्टिक आहार होते हैं वो ख़त्म कर देता है ज़्यादा से ज़्यादा खाने को पकाने पर। नेक्स्ट आता है also the food get spoiled when it is not stored properly. जब हम भोजन को सही तरीके से स्टोर करके नहीं रख पाते तो वो भी क्या रीज़न है, हमारे भोजन के ख़राब होने का रीज़न है। क्लियर है? ये फोर्थ पॉइंट थे कि क्या क्या रीज़न है हम राइट मात्रा में फूड नहीं खा पाते। और फर्स्ट में हमने डिस्कस किया कि क्यों पीपल को, क्यों इंसानों को उचित मात्रा में भोजन खाना चाहिए, उनकी वीकनेस नहीं आए इसके कारण, शॉर्टेज ऑफ न्यूट्रिशन के कारण हो जाता है, एनफ फूड नहीं लेंगे तो और बहुत सारी डिजीजेज हो जाती है, प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं कर पाएंगे, इफेक्टिव और एक्टिव नहीं रह पाएंगे। और रीज़न क्या है कि वो पूरा न्यूट्रिएंट से भरा खाना नहीं खा पाते, सबसे बड़ा रीज़न पुवर्टी है, गरीबी है। सेकंड रीज़न है हमारा धर्म मांस मच्छी खाने को मना करता है। थर्ड रीज़न है ज़्यादा से ज़्यादा पका लेते हैं खाने को, न्यूट्रिएंट्स पौष्टिक आहार नष्ट हो जाते हैं। फोर्थ रीज़न है कि अगर हम भोजन को स्टोर करके नहीं रखेंगे तो उसके जो न्यूट्रिएंट्स हैं, उसकी जो वो फूड है वो क्या हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा। अब नेक्स्ट है कि कौन-कौन सी बीमारियों से हम सफ़र करते हैं अगर हम प्रॉपर डाइट ना ले तो, प्रॉपर फूड ना खाए, एनफ मात्रा में न्यूट्रिएंट्स वगैरह इनसे भरा भरपूर खाना ना खाए तो कौन-कौन सी बीमारियों से हमें सफ़र करना पड़ता है, जूझना पड़ता है। अब आता है बेटा human hunger and diseases are closely related. भूख और बीमारियां दोनों एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। A person who does not get enough food to eat suffer from malnutrition and undernutrition. जो इंसान, जिस इंसान को प्रॉपर मात्रा में खाना नहीं मिल पाता, सफिशिएंट फूड नहीं मिल पाता, वो प्रॉपर न्यूट्रिएंट से भरे फूड के कारण सफ़र करता रहता है, उसको क्या, वो क्या कहलाता है, मेल न्यूट्रिशन, माल न्यूट्रिशन और अंडर न्यूट्रिशन कहलाता है। अब फर्स्ट चीज़ आती है डिजीज़ क्या होती है, बीमारियां।
डिजीज क्या होता है बेटा? A condition in which a body does not function properly. हमारे शरीर की वो स्थिति आ जाती है जिसमें हमारा शरीर सही रूप से, सुचारू रूप से क्या नहीं करता, कार्य करने में सक्षम नहीं हो पाता। उस कंडीशन को ही हम क्या बोल देते हैं? डिजीजेस बोल देते हैं। आगे आता है deficiency of nutrition in the body result as in disease. जो न्यूट्रिशन की कमी के कारण, यानी कि जो पौष्टिक आहारों की कमी के कारण जो रोग होते हैं, उनके, उन्हीं को हमारी बॉडी में वो क्या कहलाते हैं, वो डिजीजेस का ही कारण, बीमारियों का ही कारण कहलाते हैं। तो पूर्ण रूप से न्यूट्रिशन ना मिल पाना भी एक डिजीजेस को बढ़ावा देती है, बीमारियों को बढ़ावा देती है। अब आता है Thus we should eat diet that contains all essential nutrition in adequate amounts. यानी कि यानी अब हमें क्या करना चाहिए, डिजीजेस से, बीमारियों से बचने के लिए हमें प्रॉपर मात्रा में क्या लेना चाहिए, न्यूट्रिशन से भरे हुए फूड लेने चाहिए। अब देखते हैं the different types of nutrition की कितने टाइप के जो पौष्टिक आहार है वो होते हैं। फर्स्ट बताया गया बेटा प्रोटीन, सेकंड बताया गया कार्बन कार्बोहाइड्रेट्स, थर्ड बताया गया फैट्स, फोर्थ बताया गया विटामिन सी, फिफ्थ बताया गया मिनरल्स और सिक्स्थ बताया गया है रफेज। ये छह टाइप के क्या है, पौष्टिक आहार है जो हमारे शरीर को चाहिए ही चाहिए इफेक्टिवली, सही तरीके से और एक्टिव तरीके से वर्क करने के लिए। अगर इनमें से हम एक आहार भी अपने खाने में सही तरीके से सुचारू रूप से प्रॉपर मात्रा में यूज़ नहीं करेंगे तो हम किसका डेफिशिएंसी ऑफ न्यूट्रिशन यानी कि डेफिशिएंसी डिजीज़ का शिकार हो जाएंगे, जो न्यूट्रिशन की कमी के कारण, पौष्टिक आहारों की कमी के कारण जो बीमारियां हमें लगती है उन बीमारियों का क्या हो जाएंगे, हम शिकार हो जाएंगे। अब एक और चीज़ है कि बैलेंस्ड डाइट, बैलेंस्ड डाइट क्या होता है? बैलेंस्ड डाइट होता है diet that contains all the essential nutrition in the right amount is called a balance diet. Balance diet वो होता है जिसमें बेटा सही मात्रा में, प्रॉपर क्वांटिटी में, यानी कि जितनी मात्रा हमें अपने खाने में हर एक न्यूट्रिशन की चाहिए उतनी मात्रा में तैयार की गई एक डाइट होती है जिसमें कार्बोहाइड्रेट होता है, फैट्स होता है, विटामिन्स होता है, मिनरल्स होता है, रफेज होता है, प्रोटीन होता है। इन सभी से तैयार की गई एक थाली, एक डाइट क्या कहलाएगी, बैलेंस्ड डाइट कहलाएगी। A diet that contains all essential nutrition, जितने भी ज़रूरी पौष्टिक आहार है उनकी राइट मात्रा यानी कि राइट अमाउंट, प्रॉपर पूर्ण रूप से सही मात्रा ही खाने में लेना क्या कहलाएगा, बैलेंस्ड डाइट कहलाएगा। अब आ जाता है अब वो कहते हैं कि डेफिशिएंसी डिजीज, यानी कि अब तक हमने सुना कि बॉडी डिजीज क्या होती है कि हमारा फंक्शन सही रूप, हमारा जो शरीर है वो सही रूप से क्या नहीं कर पाता, फंक्शन नहीं कर पाता। लेकिन डेफिशिएंसी डिजीज क्या होती है? डेफिशिएंसी भी डिजीज बेटा वो होती हैं जो इन छह विटामिन्स की, इन छह न्यूट्रिएंट्स की कमी के कारण होती है। अगर हमें कार्बोहाइड्रेट नहीं मिल रहा तो उसके कारण कौन सी बीमारी हो सकती है, प्रोटीन नहीं मिल रहा तो उसके कारण कौन सी बीमारी हो सकती है, फैट नहीं मिल रहा तो उसके कारण कौन सी बीमारी हो सकती है। और ये सारी चीज़ें इन डिजीजेस के कारण होती हैं, इन न्यूट्रिशन की कमी के कारण जो बीमारियां होती है वही कहलाती है मेरी डेफिशिएंसी डिजीज। अब देखते हैं disease which cause due to deficiency of one and other nutrition. वो बीमारियों का वो कारण जो एक या एक से ज़्यादा न्यूट्रिशन की पूर्ण मात्रा ना लेने के कारण होता है उसे ही क्या बोल दिया जाता है, डेफिशिएंसी डिजीज बोल दिया जाता है। क्लियर है डेफिशिएंसी डिजीज किसको कहते हैं? अब डिस्कस कर लेते हैं कुछ न्यूट्रिशन, उनके सोर्स कहाँ कहाँ वो पाए जाते हैं और how they help us, वो किस तरह से हमारी क्या मदद करते हैं। क्लियर है? एक टेबल के थ्रू समझाते हैं कि कौन-कौन से न्यूट्रिशन न्यूट्रिएंट्स होते हैं, कहाँ कहाँ वो उपलब्ध होते हैं, कहाँ कहाँ वो पाए जाते हैं, किन किन वेजिटेबल फ्रूट्स इनमें अवेलेबल होते हैं और how they help us, किस तरह से वो हमारी मदद करते हैं। इतना समझ में आया? इतना क्लियर है? ठीक है, अब डिस्कस करते हैं वो टेबल। ओके, अब देखो बेटे, इसमें चार न्यूट्रिएंट लिखे हुए हैं, उसके सोर्स लिखा हुआ, how they help us, वो किस तरह से हमारी मदद करते हैं। फर्स्ट आता है प्रोटीन। प्रोटीन का सोर्स कहाँ है, कहाँ कहाँ से हमें प्रोटीन मिल सकता है? पल्सेस से, दो जो दालें होती है उनसे, मिल्क दूध से, चीज़ से और नट से और एग से। यहाँ यहाँ से हमें क्या मिल सकता है? अगर हम इन इनकी मात्रा कुछ कुछ मात्रा भी खाएं तो हमें क्या मिल जाएगा? प्रोटीन की जो कमी से होने वाली डिजीज़ है वो हमसे दूर रहेगी। और प्रोटीन किस तरह से हमारी मदद करता है? हमारे जो बॉडी सेल जो ख़राब हो चुके हैं उनको फिर से रिपेयर करता है और उसके साथ साथ हमारी ग्रोथ में भी हेल्प करता है। तो फर्स्ट इसका यूज़ है रिपेयर our body cell और सेकंड है हेल्प टू ग्रोथ। हमारी जो ग्रोथ हाइट वगैरह बढ़ने में, वजन वगैरह बढ़ने में मदद कौन करता है? प्रोटीन करता है। इसका मेन सोर्स है pulses, milk, cheese, nuts, eggs. Next आता है सेकंड बेटा कार्बोहाइड्रेट्स। कार्बोहाइड्रेट्स हमारा दूसरा मेन न्यूट्रिशेंट है।
जो हमें ब्रेड में मिल जाता है, वीट गेहूँ में मिल जाता है, राइस चावल में मिल जाता है, थर्ड शुगर में मिल जाता है। चीनी खाएँ तो कार्बोहाइड्रेट्स की डिजीज से, बीमारियों से हम दूर रहेंगे। और पोटैटोज, आलूओं में भी इसकी मात्रा पाई जाती है। अब कार्बोहाइड्रेट्स क्या करता है? Give us energy to do work. जब भी हम कोई काम करते हैं तो हमारे, हमें जो एनर्जी की ज़रूरत होती है काम करने के लिए, वो एनर्जी हमें कहाँ से मिलती है? कार्बोहाइड्रेट से ही मिलती है। नेक्स्ट आता है बेटा हमारा थर्ड मेन न्यूट्रिशेंट है, न्यूट्रिएंट्स हैं फैट्स। फैट्स कहाँ से मिलता है? ऑयल में मिल जाता है, घी में मिल जाता है, बटर में मिल जाता है। इन तीन चीज़ों में कहाँ मिल जाता है? फैट हमें अवेलेबल हो जाता है। तो इन तीन चीज़ों की मात्रा भी हमें लेनी चाहिए। फर्स्ट कुछ अगर प्रोटीन चाहिए तो पल्सेस, मिल्क, चीज़, नट्स, इनमें से कोई मात्रा लो। नेक्स्ट सेकंड, अगर कार्बोहाइड्रेट्स की डिजीज से बचना है तो ब्रेड, वीट, शुगर, पोटैटोज, इनकी ये नहीं सभी, इनकी कोई कोई एक किस्म उठा लो और उनकी मात्रा तुम्हारे भोजन में होनी चाहिए। अब आता है ऑयल, फैट्स। फैट्स मिल जाता है तेल से, घी से और बटर से। ये क्या करता है? फैट का भी क्या काम है? Also give us energy. Fat और कार्बोहाइड्रेट्स दोनों ही क्या करते हैं? एनर्जी प्रदान करते हैं हमें। लेकिन फैट की एनर्जी हमारे फ्यूचर के यूज़ के लिए स्टोर हो जाती है हमारे शरीर में ही, और कार्बोहाइड्रेट्स की एनर्जी वो होती है जो प्रेजेंट में हम काम कर रहे हैं उसमें लगती रहती है, और फैट फ्यूचर के लिए हमारी एनर्जी को स्टोर करके रख लेता है ताकि जब हमें ज़रूरत पड़े तो उस एनर्जी का हम यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है फोर्थ, विटामिन्स। विटामिन्स कहाँ मिलता है? फ्रेश फ्रूट्स, वेजिटेबल, यानी कि स्वच्छ और साफ फलों में, और वेजिटेबल मतलब सब्जियों में, यानी कि सब्जियां तो हम प्रॉपर मात्रा में ले ही रहे हैं, तो कभी भी हमें सब्जियों से घृणा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि सब्जियों में क्या होता है, विटामिन्स होता है, खासकर हरी सब्जियों में। अब आता है ये क्या, किस चीज़ से बचाती है? प्रोटेक्ट अस फ्रॉम डिजीज। सबसे अच्छी बात है जो विटामिन्स है वही हमें बीमारियों से सबसे ज़्यादा बचाती है और कीप अस हेल्थी, हमें स्वच्छ रखती है। Is it clear? Protein क्या करता है? रिपेयर करता है हमारे सेल्स को, हेल्प करता है हमारी ग्रोथ में। कार्बोहाइड्रेट्स क्या करता है? हमारे, हमें एनर्जी देता है काम करने के लिए। फैट क्या करता है? जो फ्यूचर में हमें एनर्जी चाहिए होती है उस एनर्जी को प्रेजेंट में ही सेव करके रख लेता है हमारे शरीर में, और जब हमें फ्यूचर में आगे किसी चीज़ के लिए काम करने के लिए जब हमारी कार्बोहाइड्रेट से प्राप्त एनर्जी खत्म हो जाती है तो हम फैट की एनर्जी का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है विटामिन्स। विटामिन्स क्या करता है? हमें बीमारियों से सबसे ज़्यादा बचाता है और हमें स्वच्छ रखने का, स्वस्थ रखने का काम भी किसको सौंपा जाता है? विटामिन्स को। तो हमें विटामिन्स, फ्रेश फ्रूट और वेजिटेबल की मात्रा सबसे ज़्यादा लेनी चाहिए। अब इसके दो चीज़ और है, मिनरल्स और रफेज, वो कहाँ कहाँ पाए जाते हैं और वो किस क्या क्या उनका यूज होता है वो डिस्कस करते हैं।
Our first point is minerals. What is the source of minerals? Minerals का क्या क्या सोर्स होता है बेटा? मिनरल्स कहाँ कहाँ प्रेजेंट होते हैं? Minerals are found in green leafy vegetables and fruits. जो मिनरल्स है वो कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं? ग्रीन हरी पत्तेदार सब्जियों में और उसके साथ साथ फ्रूट्स यानी कि फलों में। How they help us, किस तरह से वो बेटा हमारी मदद करते हैं? प्रोटेक्ट अस फ्रॉम डिजीजेस, हमें बीमारियों से बचाते हैं। कीप अस स्ट्रॉन्ग, इसके साथ साथ हमें स्ट्रॉन्ग रखते हैं। नेक्स्ट आता है रफेज। रफेज क्या होता है? वेजिटेबल और फ्रूट्स। इसका सोर्स क्या है? What is the source of roughage? Vegetable and fruits. And how they help us, वो किस तरह से हमारी मदद करते हैं? हेल्प्स इन एक्सट्रिक्शन। एक्सट्रिक्शन में हमारी क्या मदद करते हैं? ये रफेज जो है वो हमारी एक्सट्रिक्शन में हेल्प करते हैं। क्लियर है? अब आता है मेल न्यूट्रिशन। माल न्यूट्रिशन जो होता है उसके कारण कौन-कौन सी बीमारियां होती है और माल न्यूट्रिशन रफेज हेल्प करता है वेस्ट प्रोडक्ट को बाहर निकालने में। और अब आता है माल न्यूट्रिशन से कौन-कौन सी बीमारियां होती है, किन-किन कारणों से हम माल न्यूट्रिशन से सफर करते हैं। क्लियर है? विटामिन जो सोर्सेज हैं उनसे जो न्यूट्रिशंस, न्यूट्रिएंट्स के पार्ट्स थे, टाइप से उनके सोर्सेज और वो किस तरह से हमारी मदद करते हैं, ये सब कुछ क्लियर हुआ। अब आगे चलते हैं, माल न्यूट्रिशन क्या होता है। अब आता है बेटा malnutrition. Child do not get enough nourishment from their diet. जब बच्चों के पास क्या नहीं होता, प्रॉपर मात्रा में नरिशमेंट नहीं होता उनके भोजन में। Nutri most occurs in children between age, यानी कि प्रॉपर मात्रा में डाइट नहीं होती तो वो किस चीज़ से माल न्यूट्रिशन का शिकार हो जाते हैं। और इस टाइप के बच्चे एक से लेकर पाँच एज तक के होते हैं ज़्यादातर, और वो बहुत ज़्यादा पेल मतलब पी, पीले पीले पड़ जाते हैं और बहुत ज़्यादा सिक मतलब बीमार रहते हैं। माल न्यूट्रिशन के कारण जो जो बीमारियां होती है वो दो बीमारियां हैं। फर्स्ट है बेटा काशियोको और दूसरा है मेरेजमस। मेरेजमस क्या होता है? Has stunted growth and a weak body, यानी कि बच्चों की ग्रोथ एकदम से क्या हो जाती है, रुक जाती है और जो शरीर है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है। ड्राई सूखी पड़ने लग जाती है, व्रिंकल्ड यानी कि झुर्रियाँ आ जाती है, एंड स्टमक डिसऑर्डर अकर्स, यानी कि स्टमक डिसऑर्डर यानी कि जो उनका पेट है वो ऑलमोस्ट ज़्यादातर खराब होता है, कोई ना कोई बीमारियां उनको स्टमक में होती रहती है। नेक्स्ट आता है काशियोको। काशियोको एक दूसरी डेफिशिएंसी बीमारी है जो किसके कारण? कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन के कारण। प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट की कमी के कारण काशियों को होता है। बच्चों को a child suffering from this disease has low appetite and swollen belly and reduce growth. इसमें क्या होता है? लो एपिटाइट होता है, उसकी जो बेली होती है यानी कि जो स्टमक होता है उस पर क्या हो जाती है? सूजन आ जाती है और इसके साथ साथ उनकी जो ग्रोथ है वो रिड्यूस मतलब कम होती जाती है। ठीक है, उनकी ग्रोथ क्या हो जाती है? धीरे धीरे उनका वजन वगैरह ये सब कुछ क्या होने लगता है? कम होने लग जाता है। काशियो में और मैरेजमस में क्या होता है? स्टंटेड ग्रोथ और वीक बॉडी हो जाती है, ड्राई और व्रिंकल्ड हो जाते हैं उनके फेस पर, उनके जो शरीर है पूर्ण रूप से सूख जाता है, सूखा पड़ जाता है और स्टमक डिसऑर्डर, पेट की पेट की बहुत सारी बीमारियाँ उनमें देखने को मिलती है। Marasmus has stunted growth and a weak body. जो ग्रोथ है वो एकदम से क्या हो जाती है? रुक जाती है, शरीर बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है, ड्राई सूखने लगते ही हैं, हमारे हाथ पैर सब सूख पड़ जाते हैं, फेस पर क्या हो जाती है? झुर्रियाँ आ जाती है और स्टमक डिसऑर्डर यानी कि पेट की बहुत सारी बीमारियाँ हम बच्चों में देखने को मिलती है। ये होती है बीमारी मैरेजमस। और काशियोको में क्या होता है? Caused by deficiency of carbohydrates and protein. किसकी? दो न्यूट्रिएंट्स के, किनके कारण? कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन के कारण, इनकी कमी के कारण देखने को मिलती है। इसमें क्या होता है? लो एपिटाइट। लो एपिटाइट मतलब एपिटाइट होता है बेटा भूख, जो उसको भूख है वो क्या लगती है? कम लगती है, बहुत ज़्यादा कम भूख लगने लगती है। स्वलन बेली, जो उसका पेट है उस पर क्या हो जाती है? सूजन आ जाती है और रिड्यूस ग्रोथ, जो उनकी ग्रोथ है वो धीरे धीरे कम होती जाती है, बच्चों का वजन टूटने लग जाता है, बहुत ज़्यादा वीक दिखने लग जाते हैं, चेहरा बिल्कुल पीला पड़ जाता है और बहुत ज़्यादा सिक भी दिखते हैं। ये सारी होती है, ये सारी बीमारियां होती है माल न्यूट्रिशन के कारण। और माल न्यूट्रिशन के कारण दो बीमारियां होती है जिनका नाम था मैरेजमस और काशियोको। काशियोको कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन्स की कमी के कारण होती है। इसमें भूख बहुत ज़्यादा कम लगती है, धीरे धीरे जो भूख लगना है वो कम होता जाता है। भूख को एपिटाइट भी बोल दिया जाता है। जो उसकी बैली होती है, जो उसका पेट होता है उस पर सूजन आ जाती है और रिड्यूस ग्रोथ, जो ग्रोथ है वो भी कम होने लगती है। मैरेजमस में क्या होता है? स्टंटेड ग्रोथ, एकदम से जो उसकी ग्रोथ है वो रुक जाती है और शरीर कमजोर पड़ जाता है, ड्राई व्रिंकल्ड हो जाते हैं और उसके साथ साथ स्टमक स्टमक डिसऑर्डर, पेट की बहुत सारी बीमारियां बच्चों में देखने को मिलती है। मेल माल न्यूट्रिशन किसके कारण होता है? प्रॉपर बच्चों को न्यूट्रिशन नहीं, नरिशमेंट नहीं मिलने के कारण उनकी किसमें, डाइट में।
ये कब से कब तक की एज के बच्चों में ज़्यादा देखने को मिलता है? एक से लेके पाँच साल के बच्चों में ज़्यादा देखने को मिलता है। इसमें चेहरा और बहुत ज़्यादा पीला पीला दिखने लगता है, उनका शरीर पीला पीला पड़ जाता है और वो बहुत ज़्यादा सिक यानी कि बहुत ज़्यादा बीमार होते हैं। माल न्यूट्रिशन की दो बीमारियां होती है, काशियोको और मैरेजमस। आज के लिए इतना काफ़ी है। आगे की वीडियो इस चैप्टर की समरी हम करेंगे कल कंटिन्यू। Thanks for watching.